नमस्कार दोस्तों, Tech Dishoom में आप सभी का फिर से स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट गौरव और आज के इस टेक वीडियो सेशन के अंदर हम बात करेंगे bootable USB pendrive के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपने काफ़ी सारे मेथड्स देखे होंगे और आपने यूज़ किए होंगे जिसके अंदर आपको कहीं ना कहीं CMD का या फिर किसी Software का यूज़ करना होता था अपनी Pendrive को बूटेबल बनाने के लिए। तो यहाँ पे मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसके साथ आप तीन सेकंड के अंदर या फिर ज़्यादा से ज़्यादा दस सेकंड के अंदर आप अपनी Pendrive को जो है बूटेबल बना सकते हैं। तो आपको कुछ ही स्टेप्स फॉलो करने होंगे और आपकी Pendrive जो है वो बूटेबल हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल गाइज, आप अपनी Pendrive को अपने सीपीयू के अंदर अटैच कर लीजिए। कनेक्ट करने के बाद आप अपनी Pendrive को फॉर्मेट कर लीजिए ताकि उसकी परफॉर्मेंस थोड़ी अच्छी रहेगी। अगर आपके पास कोई डेटा पड़ा हो Pendrive के अंदर तो आप उसका बैकअप ले सकते हैं और बैकअप लेने के बाद आप अपनी Pendrive को पूरी तरह फॉर्मेट कर दीजिए। फॉर्मेट करने से एक्चुअली क्या होगा कि आपको फाइल्स के अंदर कंफ्यूजन नहीं होगा क्योंकि हमें यहाँ पे कुछ फाइल्स कॉपी करनी होगी। तो फॉर्मेट करने के बाद हमें क्या करना है, तो आप सिंपली चाहिए किसी ओएस पे, मीन्स जो भी आपको ओएस आपके Pendrive के अंदर डालना है और आपको फॉर्मेट करना है आपका पीसी अगर, तो आ, मैंने यहाँ पे एज एन एग्जांपल विंडोज़ एट है मेरे पास और विंडोज़ सेवन है। तो मैं यहाँ पे एज एन एग्जांपल आपको विंडोज़ एट के साथ जो है ये प्रोसेस बताता हूँ। तो आपको सिंपली विंडोज़ एट के फोल्डर में जाना होगा। विंडोज़ एट के फोल्डर में जाने के बाद आपको एक फोल्डर दिखेगा बूट नाम का। उस फोल्डर के अंदर आप जाइए। यहाँ पे आपको एक फाइल दिखेगी बूट सेक्ट, ये रही आपको बूट सेक्ट। तो बूट सेक्ट फाइल को आपको सिंपली कॉपी करना है। मैं यहाँ से फाइल को कॉपी करके और इसको पेस्ट करना है Pendrive के अंदर। तो मैं Pendrive के अंदर जाता हूँ और यहाँ पे मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ। तो ये फाइल यहाँ पे पेस्ट हो चुकी है। अब हमें Pendrive के अंदर जो ये फाइल है इस पर राइट क्लिक करके हमें क्लिक करना है, सेलेक्ट करना है रन एज एडमिनिस्ट्रेटर। तो मैं इसको सेलेक्ट कर देता हूँ और इसे मैं यस कर देता हूँ। ओके, तो यस करने के बाद जो है आपकी Pendrive जो है वो बूटेबल हो चुकी है। आप इस फाइल को डिलीट कर सकते हैं Pendrive में से। तो मैं इसे डिलीट कर देता हूँ। ओके, तो फाइल डिलीट हो चुकी है और आपकी जो Pendrive है वो बूटेबल ऑलरेडी हो चुकी है। तो अब हमें क्या करना है, हमें बेसिकली जाना है फिर से, हमें जो भी ओएस हमारा पास है तो वहाँ पे जाना है। तो मैं बेसिकली जाता हूँ फिर से, ये रहा विंडोज़ एट। इससे मैं विंडोज़ एट के अंदर जाके हमारे पास जितनी भी फाइल्स हैं, आप ये पूरा फोल्डर कॉपी मत करिएगा, आप सिंपली विंडोज़ एट के अंदर का जो सारी फाइल्स है, जो फोल्डर्स है वो कॉपी करना है। तो अब हमें ये सारे जो फाइल्स है यहाँ पे मैं कॉपी कर लेता हूँ, control A and control C. Copy करने के बाद हमें इसे Pendrive के अंदर पेस्ट कर देना है इन सारी फाइल्स को। तो यहाँ पे मैं ये स्टेप जो है स्किप कर लेता हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा टाइम कंज्यूम करेगा ये। वेल गाइस, फाइल्स को कॉपी करने के बाद आप अपनी bootable pendrive को यूज़ ले सकते हैं अपने सिस्टम को फॉर्मेट करने के लिए, चाहे वो आप विंडोज़ टेन अगर डालना चाहें या फिर विंडोज़ सेवन या विंडोज़ एट, जो कि आप पे डिपेंड करता है। सेम प्रोसेस आपको करना है। मैंने विंडोज़ एट के साथ किया है तो आप विंडोज़ सेवन या विंडोज़ टेन के साथ भी कर सकते हैं।
तो सबसे पहले आपको बूटेबल अपनी bootable pendrive जो है उसे अपने सिस्टम के अंदर अटैच करना है। उसके बाद में आपके सिस्टम को रीस्टार्ट या स्टार्ट करना है, जिसके बाद में आपको कीबोर्ड पे कीबोर्ड पे कुछ की प्रेस करनी होगी। वो मदरबोर्ड पे डिपेंड करती है। आई थिंक वो की हो सकती है डिलीट या फिर एफ ट्वेल्व या फिर एफ इलेवन या फिर एफ टू। उन की को प्रेस करते रहने पे जो है आपका बायोस की सेटिंग्स जो है आपके सिस्टम में वो आ जाएगी। अब मैं आपको बायोस की सेटिंग्स में क्या चेंजेस करने हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो बायोस की सेटिंग में जाने के बाद हमें जाना है बूट मेनू के अंदर। बूट मेनू में जाने के बाद हमें बूट डिवाइस प्रायोरिटी जो है फर्स्ट प्रायोरिटी उसे यूएसबी सैनडिस्क क्रूजर करना है, मीन्स आपकी जो भी Pendrive है उसे करना है। वो करने के बाद आपको सिंपली एफ टेन की जो है प्रेस करनी है। फर्स्ट प्रायोरिटी हम दे देंगे यूएसबी को बूट की। उसके बाद हमें एफ टेन की प्रेस करनी है, जिसमें एक पॉपअप ओपन होगा जिस पे लिखा होगा सेव, हमें कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग है सेव करनी है, तो उसे ओके कर दीजिए, एंटर मार दीजिए। ओके करने पे वो सेटिंग्स जो है वो सेव हो जाएगी और आपका जो सिस्टम है वो बूट होगा विथ योर Pendrive. तो ये फर्स्ट प्रायोरिटी हमें Pendrive को दी है तो वो Pendrive के थ्रू बूट होगा, जिससे क्या होगा कि आपका जो इंस्टॉलेशन है आपके ओएस का, जो कि जो भी अपन आ, हमने Pendrive के अंदर डाला था उसे फॉर्मेट करने के लिए उसे बूटेबल बनाया था, तो वो है वो सेटिंग्स जो है वो स्टार्ट हो जाएगी और आपका जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा। और ये ध्यान रखिए कि आप जब भी अपनी Pendrive को फॉर्मेट करते हैं तो आपका जो है bootable Pendrive वाला जो कॉन्सेप्ट है वो हट जाता है और आपको फिर से जो है ये प्रोसेस पूरी करनी होती है। और एक और आपको यह बात ध्यान में रखनी होगी, आप अगर आपकी Pendrive अटैच होगी आपके सिस्टम के अंदर और आप इंस्टॉलेशन के बाद कभी भी फिर से स्टार्ट करते हैं आपका कंप्यूटर, तो ये प्रोसेस फिर से स्टार्ट हो जाएगी, इंस्टॉलेशन प्रोसेस फिर से स्टार्ट हो जाएगी। इसलिए मैं यही रिकमेंड करूंगा कि आप एक बार इंस्टॉलेशन प्रोसेस होने के बाद आपकी Pendrive को जो है प्लग आउट कर दें या फिर आपकी Pendrive को फॉर्मेट कर दें। जैसे कि आपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि विंडोज़ 8 जो हमने अपने Pendrive में डाला था तो वो स्क्रीन पे आ चुका है, इंस्टॉलेशन प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो चुका है। ओके सो गाइस, इस वीडियो के अंदर बस इतना ही था। आगे और भी ऐसे एक्साइटिंग टेक ट्रिक्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और हाँ, इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा ताकि आप जैसे और भी जो लोग हैं उनको इस ट्रिक के बारे में मालूम पड़ सके। गाइस, मैं आपको मिलता हूँ अगले और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए have a good day, bye bye and stay safe.